Hello friends and dear students, आज मैं आप सबके सामने लेकर के आया हूँ pharmaceutical inorganic chemistry course code BP 104T के Unit Wise Important Questions। इस वीडियो में हम Unit Wise Important Questions जो आपके सामने रख रहे हैं वो short and long answer type questions होंगे, यानी 5 मार्क्स, 7 मार्क्स और 10 मार्क्स में जो क्वेश्चंस आते हैं उन सभी प्रकार के प्रश्नों को यहाँ पर कवर अप करने की कोशिश की गई है। ये सभी प्रश्न प्रीवियस ईयर्स में डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में पूछे जा चुके हैं, तो इन सभी को आपको एग्जाम में जाने से पहले जरूर एक बार हल करके देख लेना चाहिए और अच्छी तरीके से इनको तैयार अगर आप करके जाएंगे तो आपको अच्छे मार्क्स आएंगे, ये मेरी गारंटी है। अगर आप सभी B pharm first year first semester के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा, ऐसा मेरा मानना है। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla. चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बात और बता दूं कि इस वीडियो में हम लोग short and long answer type questions को सॉल्व कर रहे हैं या देख रहे हैं। इसके पहले मैंने एक very short answer type questions को भी किया था यूनिट वाइज, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो वीडियो भी आपके लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा, उसको भी आप जरूर देख लीजिएगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं यूनिट 1 की। तो यूनिट 1 में जो सबसे पहला प्रश्न है वो है explain the principle and procedure for the limit test for sulphate और क्लोराइड। तो सल्फेट या क्लोराइड दोनों में से किसी का पूछ रहा है, एक ही का पूछेगा एक बार में। यहाँ पे और मैंने इसलिए लगाया ताकि ज़्यादातर जो कवरअप हो वो हो जाए। कई बार सल्फेट पूछा गया है, कई बार क्लोराइड पूछा गया है। यहाँ पर आपको सिंपली कि अगर आपके किसी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट में क्लोराइड या सल्फेट की इंप्योरिटी है तो उसको हम किस प्रकार से पकड़ेंगे उसका प्रिंसिपल देना है आपको, और उसको किस प्रकार से परफॉर्म करते हैं उसका प्रोसीजर आपको दे देना है। Next question is write in detail the principle and reaction involve in the limit test of arsenic with a neat label diagram of Gugiet test apparatus. हम सभी को मालूम है कि आर्सेनिक को पकड़ने के लिए हम लोग उसका रिडक्शन कराते हैं, जिसकी वजह से वो आर्सेनियस एसिड में कन्वर्ट होता है। आर्सेनियस एसिड को आर्सीन गैस में कन्वर्ट करते हैं और फिर आर्सीन गैस को H G C L two के पेपर के साथ रिएक्ट करा करके येलो कलर का स्टेन पाते हैं। ये इसका प्रिंसिपल है, यही रिएक्शन आपको यहाँ पर लिखनी है। और इसके बाद जिस अपरेटस के अंदर हम लोग आर्सेनिक का लिमिट टेस्ट परफॉर्म करते हैं उसे हम गजियट टेस्ट अपरेटस के नाम से भी जानते हैं। तो जो आर्सेनिक टेस्ट अपरेटस है या गजियट टेस्ट अपरेटस है उसका आपको एक नीट क्लीन डायग्राम बनाया लेबलिंग करते हुए कि कौन सा अपरेटस है, जिसको हम लोगों ने वीडियो में भी डिस्कस किया था पहले, वहां पर आप उसको देख सकते हैं। इन सभी प्रश्नों के उत्तर मतलब अलग-अलग टाइप से हम लोगों ने वीडियोस बनाए थे, तो उसका एक प्लेलिस्ट जो है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप जाकर के इनके आंसर को भी देख सकते हैं। Next question is write the principle and reaction involve in the limit test of heavy metals. Heavy metals में जो रिएक्शन है बड़ी सिंपल सी है कि हम लोग जो है एच टू एस या एन एच टू एस के साथ, एन ए टू एस के साथ रिएक्शन कराते हैं। हम अगर हैवी मेटल्स होगा तो मेटल सल्फाइड्स जो है वो बनते हैं और ब्राउन कलर का प्रेसिपिटेट या कलर जो है वो आपको प्राप्त होता है। इसको करने के चार प्रोसीजर्स हैं ए बी सी डी, वो क्या है वो आपको यहाँ पर प्रिंसिपल बताना है और खाली ये कि कब आ, कौन सा A method, B method, C method या डी मेथड लगाएंगे, वो भी आप यहाँ पर बता सकते हो। Next question is write in detail the principle, reaction and procedure for the limit test of iron और लेड। आयरन और लेड जो है ये वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है, इसको आप वेरी इंपॉर्टेंट में लगा दीजिएगा। मैंने कहा था ना कुछ वेरी इंपॉर्टेंट भी बताते चलूंगा साथ साथ, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इन दोनों में से कोई एक जनरली बहुत बार पूछा जाता है। और सल्फेट और क्लोराइड भी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर भी हम देखते हैं कि ये कई बार जो है वो पूछा जाता है। तो ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं इस यूनिट से। नेक्स्ट, ये भी एक प्रश्न है जो कि कई बार पूछा गया है, लेकिन इसके पूछे जाने की संभावना कम रहती है फार्माकोपिया के ऊपर, क्योंकि इस यूनिट में वैसे ही बहुत कुछ इंपॉर्टेंट है, तो फार्माकोपिया पे प्रश्न पूछा जाना थोड़ा सा कम होता है, लेकिन पूछा जा सकता है। तो सिंपल कि हिस्ट्री क्या है फार्माकोपिया की, give and detail amount sorry account of the history of pharmacopoeia, और राइट और note on pharmacopoeia of India. Indian pharmacopoeia के ऊपर एक नोट देना है और हिस्ट्री की कब फार्माकोपिया बनी थी, पहली बार कब आई हमारे देश में और कब कब उसके डिफरेंट एडिशंस आए, वो सारा। आप ये प्रश्न ज़्यादातर जो है सुटिक्स में देखते हैं, सुटिक्स में ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है, इसलिए यहाँ पे पूछे जाने की संभावना तो कम है, लेकिन अगर आपने इसको सुटिक्स में तैयार किया है, एनालिसिस में भी ये पूछा जा सकता है और यहाँ पर भी, तो तीन सब्जेक्ट में पूछा जाने वाला एक प्रश्न है, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तीन सब्जेक्ट में से किसी एक सब्जेक्ट में तो जरूर आपसे पूछा जाएगा कि फार्माकोपिया क्या है, उसकी हिस्ट्री क्या है, या इंडियन फार्माकोपिया के ऊपर एक नोट दे दीजिए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा, ना ही सिर्फ आईपीसी के लिए, ये सभी सब्जेक्ट्स के लिए एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है। Next question is what are impurities, describe the various sources of impurities present in the pharmaceutical substances. एक जो प्रश्न जो कि मैं ये कह सकता हूं कि 95% चांसेस है आने का इस यूनिट से, वो यही एक प्रश्न है। ये भी एक वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आप बिल्कुल तैयार करिए कि इम्प्योरिटीज़ की डेफिनेशन क्या है। इम्प्योरिटीज़ कोई भी फॉरेन अनवांटेड मटेरियल है जो कि हमारे सब्सटेंस में है और जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला हमारे सब्सटेंस के फार्मूला से अलग है, उसे हम लोग इम्प्योरिटीज़ बोलते हैं। और इसके वेरियस सोर्सेज है, जैसे रॉ मटेरियल है, आपका मेथड ऑफ मैन्युफैक्चरिंग के दौरान मिक्सिंग करते वक्त या रिएक्शन इंटरमीडिएट्स के द्वारा, कई जगहों से ये आता है, सॉल्वेंट इत्यादि के द्वारा ये हमको मिल जाता है। तो जो डिफरेंट सोर्सेज हैं उनको आउटलाइन करिए, सभी सोर्सेज का नाम। कई बार 10 नंबर में पूछता है तो डिफरेंट सोर्सेज के बारे में पूछ रहा है तो उन सभी का नाम लिख करके, सबके बारे में दो दो लाइन लिख करके कुछ एग्जाम्पल्स आप दे सकते हैं। कई बार इसी तरीके के प्रश्न में मैंने देखा कि दो या तीन को ही पूछ लेता है, जैसे कि explain any two sources of impurities, तो आपको केवल दो के बारे में ही फिर लिखना होगा, यानी जो क्वेश्चन में पूछ रहा है वो आप आंसर करेंगे। Next question is give the principal procedure and reactions and role of reagent involve in the limit test of lead. ये इसी तरह एक प्रश्न है। इस प्रश्न को डालने का मतलब ये कि कई बार ये भी पूछ लेता है, ये क्लोराइड या सल्फेट में भी आपसे हो सकता है पूछे कि आप जो जो रिएजेंट्स आप ले रहे हो, जो प्रिंसिपल में आप बता रहे हो, वो एग्जैक्टली आप क्यों ले रहे हैं। जैसे लिमिट टेस्ट ऑफ आर्सेनिक में आपने लेड एसिटेट कार्टन आप लगाते हो तो क्यों लगाते हो, या लिमिट टेस्ट ऑफ क्लोराइड में आप नाइट, डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड डालते हैं, वो आप क्यों डाल रहे हैं। तो इस तरीके का एक प्रश्न आ सकता है। तो इसीलिए यहाँ पर इसको मैंने लिख दिया कि कई बार रोल ऑफ रिएजेंट भी पूछा जा सकता है। तो ये हो गया हमारा यूनिट नंबर वन। अब बात करते हैं यूनिट नंबर टू की। तो यूनिट नंबर टू में आप जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो मैं पहले सामने रख रहा हूँ। ये एक ऐसा प्रश्न है जो कि बहुत बार पूछा गया है और लगातार पूछा जाता है और इस यूनिट से सबसे ज़्यादा पूछे जाने की संभावना इस प्रश्न की बनती है। That is explain different buffer system found in the human body to maintain the physiological acid base balance. या सिंपल एक प्रश्न पूछ सकते हैं कि how to maintain physiological acid base balance, या किस तरीके से फिजियोलॉजिकल एसिड बेस बैलेंस जो है हमारे शरीर के अंदर मेंटेन होता है। ये एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको जरूर पेपर्स में जाने से पहले तैयार होना चाहिए। और आप सभी को मालूम है कि हमारे शरीर के अंदर डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे, जैसे ब्लड में, यूरिन में, सलाइवा का, हर जगह का पीएच जो है वो अलग-अलग होता है और लगातार इस पीएच को मेंटेन करने की आवश्यकता पड़ती है। और इस पीएच को मेंटेन करने के लिए डिफरेंट बफर सिस्टम जो है वो आते हैं। अब पीएच मेंटेन करने की जरूरत इसलिए है क्योंकि बहुत सारी बायोकेमिकल रिएक्शंस हो रही हैं शरीर के अंदर, तो डिफरेंट डिफरेंट एसिडिक या बेसिक चीज़ें शरीर के अंदर अपने आप बनेंगी, मेटाबोलाइट्स बनेंगे, जिसकी वजह से पीएच जो है वो डिफरेंट चेंज होगा। तो हम क्या लेंगे, बफर्स लेंगे, जो बफर सिस्टम हमारे शरीर के अंदर होंगे, जिसमें दो बफर सिस्टम आप एक्सप्लेन कर सकते हो इस क्वेश्चन में, एक कार्बोनिक एसिड बफर सिस्टम, दूसरा फॉस्फेट बफर सिस्टम। अगर समय है आपके पास आप लिख सकते हो, तो आप उसमें हीमोग्लोबिन का जो हमारा बफर सिस्टम है वो भी, या प्रोटीन बफर सिस्टम जो है वो भी आप यहाँ पर एड ऑन कर सकते हैं। Next question is what are major physiological ions, explain their function. तो फिजियोलॉजिकल आयंस वो आयंस होते हैं जो कि हमारे शरीर के फिजियोलॉजी को मेंटेन करने में, उसको रेगुलेट करने में, उसको चलाने में मदद करते हैं। जैसे कि आपके शरीर के अंदर sodium ion, potassium ion, calcium ion, chloride ion, phosphate ion, sulphate ion और बाइकार्बोनेट आयन की ज़रूरत पड़ती रहती है। तो उन्हीं के बारे में आपको लिखना है कि उनके सोर्सेस क्या हैं, आ, उनका आ, क्या नाम है, कितनी अमाउंट आपको चाहिए होती है, क्या उनका हमारे शरीर के अंदर रोल है, कमी या ज़्यादा हो जाए तो कौन सी प्रॉब्लम हो सकती है, वो आप इस क्वेश्चन में लेंगे। ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है, काफ़ी बार पूछा गया है, तो आप इसको भी जरूर तैयार करें। Next question is what what do you understand by the electrolyte replacement therapy, give an account on O R S with different formulas. आप देखते हैं कि जब आपके शरीर के अंदर डिहाइड्रेशन हो जाए, जब आयंस की कमी हो जाए, तो उसको पूरा करने के लिए हम लोग इलेक्ट्रोलाइट रिप्लेसमेंट थेरेपी देते हैं। इसमें दो चीज़ें हम करते हैं, एक तो आयन का बैलेंस बनाते हैं, दूसरा वाटर का जो कंटेंट है वो शरीर के अंदर या फ्लूइड का जो कंटेंट है उसको पूरा करते हैं। और उसके लिए सबसे बेस्ट चीज़ होती है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट या ओरल रिहाइड्रेशन सोल्यूशन। और इसका जो फॉर्मूला है उसको आपको यहाँ पर देना है और इसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है। तो ये हो जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री।
नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है यहाँ पर outline anti caries agent, write a note on fluoride in the treatment of dental caries with reference to sodium fluoride. इस प्रश्न को अगर आप देखिए तो कई बार पूछा गया है, ये दो प्रश्नों को मैंने जोड़ दिया, तो एंटी कैरीज एजेंट क्या है वो आप बताते हुए एग्जाम्पल देते हुए उसको बता सकते हैं जिसमें सोडियम फ्लोराइड के बारे में आपसे पूछा जाता है। दूसरा एक प्रश्न है जहां पर फ्लोराइड का रोल पूछता है कि डेंटल कैरीज में किस प्रकार से फ्लोराइड जो है वो मदद करता है, यानी जो आपकी कैविटीज़ होने वाली, जो आपका दांतों का क्षय जो, जो है कैरीज होने वाला है, दांत खराब होने लगते हैं, टूटने लगते हैं, उनको फ्लोराइड कैसे बचाता है। तो हम कहते हैं कि पीने वाला पानी में या टूथपेस्ट के थ्रू हम जो फ्लोराइड्स देते हैं, जैसे सोडियम फ्लोराइड हमने दे दिया, तो वो बॉडी में एब्जॉर्ब होता है, ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू जाकर के आपके मसूड़ों में, आपके दांतों के आसपास जाकर के वो डिपॉजिट हो जाता है। और क्योंकि ये एक फ्लोराइड आयंस देते हैं, फ्लोराइड आयन जो है वो हेलोजेंस हैं, वो हेलोजनेशन कॉज करते हैं बैक्टीरिया का, और बैक्टीरिया की इस प्रकार से वो डेथ करते हैं। तो किस तरीके से करते हैं मैंने इस पर एक वीडियो भी किया हुआ था, तो वहाँ से आपको Playlist में इसका आंसर मिल जाएगा। तो एंटी कैरीज एजेंट वो एजेंट होते हैं जो कि कैविटीज़ या कैरीज को, डेंटल कैरीज को रोकने के काम में आते हैं, और ये इस वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बहुत बार मैंने देखा है कि पूछा गया है। Next question is what do you mean by iso isotonicity and what are the different method for the calculation of isotonicity. ये प्रश्न इंपॉर्टेंट प्रश्न इसलिए भी है क्योंकि ये सुटिक्स में भी आपको देखने को मिलता है, फार्मास्यूटिक्स के में भी है, सिलेबस में यहाँ पर भी है। तो आइसोटोनिसिटी से आप क्या समझते हो, उसको कैलकुलेशन कैसे करते हैं, और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस प्रकार से आइसोटोनिसिटी को हम एडजस्ट कर सकते हैं, ये प्रश्न आ, कई बार जो है वो पूछा गया है, लेकिन और प्रश्नों के अपेक्षा इनके पूछे जाने की संभावना तो कम रहती है, लेकिन आप इनको जरूर पढ़ के जाइएगा क्योंकि ये प्रश्न सुटिक्स में भी पूछा जा सकता है, यहाँ पे भी पूछा जा सकता है। Next is what are electrolyte replenishers, write the method of preparation, assay and uses of potassium chloride और सोडियम क्लोराइड। ये जो हमने एक प्रश्न अभी पहले किया था आ, आपका इलेक्ट्रोलाइट रिप्लेसमेंट थेरेपी, उससे जुड़ा हुआ है। जब आपके शरीर में इलेक्ट्रोलाइट की कमी हो जाती है तो उसको जिससे हम दूर करते हैं उसे हम लोग इलेक्ट्रोलाइट रेप्लिनाइजर बोलते हैं, और उसके सबसे अच्छे एग्जाम्पल हैं पोटेशियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड और कैल्शियम ग्लूकोनेट। इनके इन, आ, क्योंकि आपके सिलेबस में इनका एसे एंड यूजेस प्रिपरेशन है तो आपको इसमें से प्रश्न जो है वो बनता है। Next question is write the preparation, assay and uses of calcium gluconate. बिल्कुल इसी तरह एक प्रश्न है। ये तीन इलेक्ट्रोलाइट रेप्लिनाइजर है, इन तीनों में से कोई भी एक जो है जनरली पूछा जाता है पेपर में, तो आप इसको जरूर तैयार करें। Next, give an account on buffer, buffer capacity and buffer equation. तो बफर क्या है, बफर कैपेसिटी क्या होती है और बफर इक्वेशन क्या है। बफर वो कंपाउंड्स हैं जो कि किसी भी आपके सोल्यूशन में स्मॉल अमाउंट में अगर एसिड और बेस जोड़ा जाता है तो रेसिस्ट करते हैं कि पीएच में किसी प्रकार का चेंज ना हो। तो ये एक इसलिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि आपके सिलेबस में यूनिट नंबर टू में दिया है, कम पूछा जाता है। अगर आप पुराने पेपर्स उठाएंगे तो ये प्रश्न की पूछे जाने की संभावना कम है, लेकिन ये प्रश्न एनालिसिस में भी पूछा जा सकता है, इसलिए आप इसको जरूर तैयार करें, तो दोनों सब्जेक्ट में काम आपके आ जाएगा। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया, that is zinc eugenol cement क्या होता है, उसका फॉर्मुलेशन कैसे करते हैं, उसके इंग्रेडिएंट कौन-कौन से हैं, उनके यूजेस क्या हैं, उसको आपसे पाँच नंबर में जनरली ये प्रश्न जो है वो आ सकता है। Next question is unit number, sorry next unit is unit number three. यहाँ पर आ, एक मैं चीज़ कहना चाहूँगा कि अगर हम पूरे अपने आईपीसी के सिलेबस को ध्यान से देखें तो यूनिट नंबर थ्री और यूनिट नंबर फोर ये दो ऐसे यूनिट्स हैं जिनको हमको, जिसमें हमको ड्रग क्लासिफिकेशन देखने को मिलते हैं, जैसे कि एंटा एसिड है आपका, एस्ट्रिंजेंट्स हैं, ईटीसी। अब इस पे बहुत सारे सीधे-सीधे प्रश्न आपको यूनिवर्सिटी एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं कि ये जैसे एंटा एसिड है तो वो क्या है, एस्ट्रिंजेंट है तो वो क्या है, उसका क्लासिफिकेशन बताइए, अगर मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है तो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन बताइए और उसका क्लासिफिकेशन देते हुए उसके एग्जाम्पल्स दे दीजिए। ये बेटा अगर आप यूनिट नंबर थ्री और यूनिट नंबर फोर के इन सभी ड्रग क्लासिफिकेशन को एक जगह नोट डाउन करके पढ़ लीजिए, बहुत मुश्किल नहीं है, पाँच पॉइंट, सात पॉइंट, आठ पॉइंट लिखना है, क्लासिफिकेशन देना है, एग्जाम्पल दे देना है, तो आपका आईपीसी जो Pharmaceutical Inorganic Chemistry है उसमें का करीब मान के चलिएगा कि तीस से पैंतीस परसेंट पूरा एग्जामिनेशन जो है वो आपका अपने आप तैयार हो जाएगा केवल इतना सा करने से। तो आइए इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं और इसमें लगभग सभी प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, लगभग हर बार पूछे जाते हैं। What do you understand by antacid, classify them with examples, give the ideal properties of antacid. Antacid वो एजेंट होते हैं जो कि एसिडिटी को दूर करने के लिए हम लोग यूज करते हैं, काउंटर एक्ट करते हैं, जो एक्सेस मात्रा में एसिड एचसीएल हमारे स्टमक में बन जाता है उसको काउंटर एक्ट करने के लिए यूज किया जाता है, उसी को हम लोग एंटासिड या एंटासिड बोलते हैं, यानी एसिड का अपोजिट। और ये जनरली जो है वीक बेसिस होते हैं। और अगर इनका क्लासिफिकेशन की बात करें तो दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं एब्जॉर्बल, एक होते हैं नॉन एब्जॉर्बल। एग्जाम्पल में आप एब्जॉर्बल में दे सकते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट का, नॉन एब्जॉर्बल में आप सोडियम सल्फेट इत्यादि का एग्जाम्पल दे सकते हैं या एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड ईटीसी। जो प्रॉपर्टीज़ की बात करते हैं आइडियल प्रॉपर्टीज़ की, तो एंटासिड महंगा नहीं होना चाहिए, कॉन्स्टिपेशन कॉज नहीं करना चाहिए, लैक्सेटिव इफेक्ट नहीं शो करना चाहिए, ये सब इसकी आइडियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। Next question is what are the antimicrobial agents, classify them on the basis of the mechanism with example. Antimicrobial agents नाम से बता रहा है, ऐसे एजेंट्स जो कि माइक्रोब्स को रोकने का काम करते हैं, जो कि इन्फेक्शन को रोकने का काम करते हैं, या, या हम कह सकते हैं एंटी इन्फेक्टिव्स होते हैं। अब इनका जब हम लोग क्लासिफिकेशन करते हैं on the basis of mechanism, तो मैंने अपने पिछले वीडियो में जो कि एंटी माइक्रोबियल एजेंट पे ही था उसमें मैंने आपको बताया कि इनका क्लासिफिकेशन जो है तीन तरीके की सॉरी इनकी मैकेनिज्म होती है। एक है आपका हेलोजिनेशन, दूसरा ऑक्सीडेशन, तीसरा प्रोटीन प्रेसिपिटेशन। तो ऐसे एजेंट्स जो कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट या रिड्यूसिंग एजेंट हैं जनरली, वो आपको ऑक्सीडेशन मैकेनिज्म के थ्रू काम करते हैं, जैसे कि के एम एन ओ फोर हो गया हमारा, एच टू ओ टू हो गया, उसके एग्जांपल आप ले सकते हो। हेलोजिनेशन में हम उन कंपाउंड्स को लेंगे जिनके अंदर हेलोजेशन, हेलोजन ग्रुप पाया जाता है, जैसे कि आपका हाइपोक्लोराइड हो गया, जैसे आयोडीन, आयोडीन के जो solution है, प्रोविडोन आयोडीन हो गया, ये सब हो गए। और प्रोटीन प्रेसिपिटेशन में मेटालिक कंपाउंड्स जैसे कि ए जी एन ओ थ्री है, आ, उसका एग्जांपल आप यहाँ पर ले सकते हैं। Next question is what do you mean by the gastrointestinal agent, explain and classify cathartics with the examples. Gastrointestinal agent वो एजेंट होते हैं जो कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक में होने वाले प्रॉब्लम्स में हमारी, आ, सहायता करते हैं, उनको दूर करने में। एग्जाम्पल में आप ले सकते हो एसिडिफाइंग एजेंट्स ले सकते हैं, आप एंटासिड ले सकते हैं, कैथार्टिक्स ले सकते हैं, प्रोटेक्टिव एंड एब्जॉर्बेंट्स ले सकते हैं, वो सारे के सारे। अगर, अ, कैथार्टिक्स की बात करें तो कैथार्टिक्स वो एजेंट्स होते हैं जो कि कॉन्स्टिपेशन को दूर करने में मदद करते हैं, जो कि फीकल मैटर को बाउल से बाहर निकालने में हमारी मदद करते हैं। और इनका क्लासिफिकेशन जो है वो आप, अ, कर सकते हो, जैसे बल्क फॉर्मिंग होता है, इमोलेंट होता है, ईटीसी, और उनके एग्जाम्पल्स यहाँ पर आप दे सकते हो। Next is, uh, illustrate the method of preparation, properties, assay and uses of any three. मैंने एनी थ्री से लिखा है ताकि ज़्यादातर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, अ, सॉरी, जो कंपाउंड्स हैं उनको मैं यहाँ पर कवर अप कर सकूँ। जनरली एक या मैक्सिमम दो का ही एक बार में एक प्रश्न में पूछा जाता है। तो यहाँ पर आपको प्रिपरेशन देनी है, प्रॉपर्टीज देनी है, एसे देना, अनयूजेस देना है। तो जितना पूछ रहा है बस उतना ही लिखिए। अ, ammonium chloride, sodium bicarbonate, hydrogen peroxide और क्लोरिनेटेड लाइम। अगर इनमें भी बात करें तो जो ये प्रश्न है सभी वेरी इंपॉर्टेंट है, मैं यहाँ पर लिख नहीं रहा हूँ कि वेरी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये सभी प्रश्न काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं, तो इसको तो आपको जरूर पढ़ना पड़ेगा। और अगर इनमें बात करें तो ये जो आपका सोडियम, अ, बाइकार्बोनेट है, ये अमोनियम क्लोराइड और हाइड्रोजन परऑक्साइड, ये तीनों बहुत बार पूछे जाते हैं, इसलिए इनको तो आप जरूर तैयार कर लें। Next question is write, uh, note on advantages of combination antacid और ऑन एसिडिफाइंग एजेंट। कॉम्बिनेशन एंटासिड पे भी कई बार प्रश्न पूछा गया है। कॉम्बिनेशन एंटासिड इसलिए क्योंकि आइडियल प्रॉपर्टीज जो एंटासिड की होती हैं वो जनरली हम लोग अचीव नहीं कर सकते किसी एक एंटासिड से, तो हम क्या करते हैं, एक से ज़्यादा एंटासिड को मिलाते हैं। मार्केट में अगर आप एंटासिड लेने जाओगे तो जनरली आपको दो या तीन एंटासिड के कॉम्बिनेशन देखने को मिलते हैं। जैसे एल्युमिनियम वाले एंटासिड जो है मैग्नीशियम के साथ देखने को मिलते हैं, एल्युमिनियम के, अ, वाले जो है कैल्शियम के साथ देखने को मिलते हैं, और, अ, सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ हम लोग एल्जिनिक एसिड, ई टी, ई टी सी इत्यादि जो है वो ऐड करते हैं। तो वो इसलिए करते हैं ताकि आइडियल प्रॉपर्टी हमको मिल जाए, तो ये हो गया। और एसिडिफाइंग एजेंट्स वो एजेंट्स होते हैं जब आपके शरीर के अंदर हाइपोक्लोरहाइड्रिया या एक्लोरहाइड्रिया हो जाए, यानी एचसीएल की मात्रा जितनी होनी चाहिए स्टमक में वो ना हो, तो उसको पूरा करने के लिए फिर हम लोग एसिडिफाइंग एजेंट्स देते हैं। Next question is, uh, give preparation, properties and uses of any two. यहाँ पर, uh, प्रॉपर्टीज पूछ रहा है, प्रिपरेशन पूछ रहा है और यूजेस पूछ रहा है। Sodium orthophosphate, uh, and, uh, potassium permanganate और बोरिक एसिड का। तो इसमें भी अगर हम बात करें तो पोटेशियम परमैंगनेट और बोरिक एसिड बहुत बार पूछा गया है, तो इनको आप जरूर तैयार कर लें। Next question is give preparation, properties and uses of any two, aluminium hydroxide gel, magnesium hydroxide mixture and magnesium sulphate. अगर आप पुराने पेपर्स उठा के देखोगे तो इन तीनों में से कोई ना कोई एक आपको पेपर में जरूर मिल जाएगा, जहां पे आपको प्रॉपर्टीज, यूजेज या प्रिपरेशन इत्यादि उनका पूछ रहा हो, तो यहाँ पर आप इनको जरूर देख लीजिएगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले में से आता है, ये वाला जो आपका पार्ट है वो। Next question is, sorry, next unit is unit number 4। जैसा कि यूनिट नंबर 3 थी वैसे यूनिट नंबर 4, यहाँ पर आपको एक्सपेक्टोरेंट, एंटीडोट, इमेटिक्स, हिमेटिक्स और एस्ट्रिंजेंट देखने को मिलते हैं, जिसमें से एक्सपेक्टोरेंट, एस्ट्रिंजेंट और एंटीडोट और हिमेटेनिक्स, ये चार जो हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। इन चारों को जरूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये चार जो हैं वो सब, सबसे ज़्यादा बार इस यूनिट से जो है वो पूछे जाते हैं। इमेटिक्स भी आप पढ़िए जरूर, लेकिन इमेटिक्स इन सब के रेफरेंस में थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंट है। चलिए तो सबसे पहला प्रश्न लेते हैं, describe expectorants, classify them with mechanism of action and examples. तो एक्सपेक्टोरेंट वो एजेंट होते हैं जो कि आपके कफ, अ, जो प्रोड्यूस हो रही है उसको बाहर निकालने में, या आप कह सकते हैं स्पूटम को या बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है, कफ को मोर प्रोडक्टिव बनाने के काम में आती है। और इनको भी हम लोग मैकेनिज्म के द्वारा जो है वो क्लासीफाई कर सकते हैं। जनरली, अ, ये एजेंट्स जो है या तो फ्लूडिडिटी को बढ़ाते हैं या फिर जो है मोर, अ, कफ का प्रोडक्शन करके अपना एक्शन जो है वो शो करते हैं। एग्जाम्पल में आप पोटेशियम आयोडाइड लिख सकते हैं, अमोनियम क्लोराइड लिख सकते हैं, ये सब इसके, अ, अ, एग्जाम्पल्स हैं। Next is, uh, what are the antidotes, classify them with the basis of mechanism. Uh, antidotes वो एजेंट्स होते हैं, अ, जो कि किसी पॉइजन को काउंटर एक्ट करने के काम में आते हैं या पॉइजन के, अ, से बचाने के काम में आपको आते हैं। इनका क्लासिफिकेशन जो है वो केमिकल या फिर आप कह सकते हैं फिजियोलॉजिकल या मैकेनिकल, तीन तरीके से जो है इनको हम लोग देखने को मिलते हैं। इसमें एक प्रश्न और बनता है, अ, वो आगे मैं आपको शायद, अ, होगा, अ, या छूट रहा हो तो यहाँ पे हम लोग देख लें कि इसमें, अ, साइनाइड पॉइजनिंग के ऊपर भी प्रश्न पूछा जाता है। तो साइनाइड पॉइजनिंग में हम लोग, अ, जो एजेंट्स यूज़ करते हैं, अ, वो भी एंटीडोट्स के रूप में यूज़ किया जाता है, तो उसके ऊपर भी प्रश्न बनता है, तो वो भी आप जरूर देख लीजिएगा। Next question is give an account on astringent with example. Astringent वो एजेंट होते हैं जो कि सरफेस प्रोटीन का प्रेसिपिटेशन कॉज करते हैं, माइनर कट्स, वुंड्स इत्यादि में आपको मदद पहुंचाते हैं, जैसे कि एलम है, पोटास एलम की बात करें या जिंक सल्फेट की बात करें, और, अ, इनका एग्जाम्पल तो यही हो गया। और यूजेस में हम लोग इनको, अ, कॉस्मेटिक्स में यूज़ करते हैं, एथलेटिक्स इनका प्रयोग करते हैं, छोटे कट्स या उनको रोकने के काम में आते हैं, एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी शो करते हैं, तो माउथ वॉशेज इत्यादि में इनका प्रयोग करते हैं, ETC. Next, explain emetics with examples. Emetics वो एजेंट्स होते हैं जो कि वॉमिटिंग कराने के काम में आते हैं। ये भी कुछ एंटीडोट जैसी हरकतें करते हैं, यानी कि अगर किसी व्यक्ति ने गलती से कुछ, अ, नॉन कोरोसिव अगर पॉइजन ले लिया है तो हम, अ, वॉमिटिंग इंड्यूस करके उस चीज़ को शरीर से बाहर निकालने में मदद करते हैं। और इसमें जैसे पोटेशियम एंटीमनी टार्ट्रेट इत्यादि जो है इसके अच्छे एग्जाम्पल हो सकते हैं। नेक्स्ट, what are haematinics, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया। इसमें, अ, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है आपका, ये है, ये है और ये है, इनको जरूर पढ़िए। What are haematinics, haematinics वो एजेंट होते हैं जो कि आयरन कंटेनिंग एजेंट्स हैं और हमारे शरीर में तब दिए जाते हैं जब, अ, बॉडी के अंदर आरबीसीज या सिंपल हम कहें ब्लड की कमी हो गई है, एनीमिया की कंडीशन है, उस कंडीशन में। और आयरन जो है वो हिमेटेनिक्स के रूप में लिया जाता है। आयरन के जो कंपाउंड्स हैं वो जैसे फेरस सल्फेट हो गया, फेरस ग्लूकोनेट हो गया, आईटीसी।
और ये आपके शरीर में आयरन की कंटेंट को बढ़ाते हैं और आयरन की कंटेंट को बढ़ाने की साथ ही साथ जो है वो हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ेगी, आरबीसी की मात्रा बढ़ेगी और जो ब्लड की कमी से, सॉरी, जो हीमोग्लोबिन की कमी से या आरबीसी की कमी से जो आपको अनीमिया हो रहा है उसकी में आपकी मदद ये करेंगे। Next, give an account on potash alum और एक्टिवेटेड चारकोल। तो सिंपल पोटास एलम क्या है, उसको आप किस प्रकार से प्रिपेयर करते हो, क्या उसके यूज़ हैं, क्या उसकी प्रॉपर्टीज़ है, या एक्टिवेटेड चारकोल के ऊपर भी सेम चीज़ आपको यहाँ पर देनी है। Next, give the preparation, properties and assay and uses of the following any two, that is copper sulfate, ferrous sulfate and sodium thiosulfate. तो ये तीन एक, अ, इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स हैं जिनके ऊपर एसे या प्रॉपर्टीज इत्यादि जो है वो आपसे पूछी जा सकती है। Next, give the preparation, properties and uses of the following any three, that is potassium iodide, ferrous gluconate, sodium nitrite and, uh, zinc sulphate. Sodium nitrite जो है वो एंटीडोट है और सोडियम नाइट्रेट, अ, नाइट्राइट के साथ जो है हम लोग सोडियम थायोसल्फेट जो ये दोनों हैं, ये दोनों ही लेकर के, अ, सिंपली जो साइनाइड की पॉइजनिंग है उसमें इनका प्रयोग करते हैं। तो याद रखिएगा साइनाइड पॉइजनिंग को इनको कैसे काउंटरएक्ट करते हैं, इनका मैकेनिज्म मैंने पहले भी बता रखा है, उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा। नेक्स्ट, इसमें जो अगर आप देखो तो ये पोटेशियम आयोडाइड और फेरस ग्लूकोनेट ये कई बार पूछा गया है, जिंक सल्फेट भी एक दो बार पूछा गया है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए इनको भी आप जरूर देख लीजिएगा। नाउ अब हम आते हैं अपने आखिरी यूनिट पे, यानी कि यूनिट नंबर फाइव, जहां पर आपको रेडियो फार्मास्यूटिकल्स देखने को मिलते हैं। सिंपली एकदम फ्रैंकली बोलूं कि इस यूनिट से जो क्या पूछा जाएगा, तो एक तो रेडियो एक्टिविटी क्या होती है उसकी यूनिट बता दीजिए, ये एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है। दूसरा प्रश्न जो है इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको वो मिलता है इसकी हैंडलिंग एंड स्टोरेज के ऊपर। तीसरा इसका एप्लीकेशन बहुत पूछा जाता है, और चौथा इसका मेजरमेंट कैसे करते हैं। अगर ये चार चीज़ें आपने पढ़ी हैं तो इन चारों में से कुछ ना कुछ आपको जरूर मिल जाएगा, और उसी के ऊपर ही ये पूरा का पूरा यूनिट फाइव जो है वो आपका बना हुआ है। तो इसमें सबसे पहला प्रश्न है what do you mean by radioactivity या रेडियो फार्मास्यूटिकल्स क्या होते हैं, एंड इनका क्लिनिकल और डायग्नोस्टिक एप्लीकेशन जो है वो आपको बताना है। सिंपल एप्लीकेशन पूछता है तो भी आप क्लिनिकल एंड डायग्नोस्टिक लिखेंगे, केवल क्लिनिकल पूछता है तो क्लिनिकल लिखिए, केवल डायग्नोस्टिक पूछता है तो diagnostic application of radio pharmaceuticals लिखिए। जनरली कैंसर या ट्यूमर्स इत्यादि को, अ, डिटेक्ट करने के लिए और उसके इलाज करने के लिए हम लोग इसका प्रयोग करते हैं। Next, discuss in brief about the method of measurement of radioactivity. किस प्रकार से आप इसको मेजरमेंट करेंगे रेडियो एक्टिविटी को, अ, इसमें का-, गिगर मुलर काउंटर है, जैसे आयनाइजेशन चैम्बर है, और आपका, अ, क्या बोलते हैं प्रोफेशनल काउंटर है, ई टी सी जो मेथड्स हैं उनका प्रयोग आपको यहाँ पर बताना है कि किस प्रकार से होते हैं। उनका फिगर भी बना सकते हैं अगर दस नंबर में आ रहा है, पाँच नंबर में पूछा है तो नाम लिख करके दो दो पॉइंट तीन तीन पॉइंट लाइन लिख करके आप आगे बढ़ सकते हैं। Next, discuss in brief about the half life and the unit of measurement of reactivity. Units क्या है, क्यूरी है, बेकरेल है, मिली क्यूरी है, अ, रोटेंजेन है, ईटीसी जो यूनिट्स हैं उनके बारे में आप यहाँ पर लिखेंगे। ये प्रश्न काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, ये पूछा जाता है, ये तीनों प्रश्न का जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको जरूर आप तैयार करें। एक बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, that is write the precautions to be taken during the handling and storage of radioactive substance. इस प्रश्न में आप देखते हो कि बहुत, अ, कुछ खास बात नहीं है। इसका स्टोरेज करते समय हम लोग शील्डिंग करते हैं, ग्लास से कर सकते हैं, वाटर से कर सकते हैं, खुले हाथों से नहीं छूना चाहिए, प्रॉपर ड्रेसअप करके छूना चाहिए, स्टोरेज एक कोने में दीवार के करनी चाहिए, मतलब लैब के अंदर कुछ खाना पीना चाहिए, मतलब बहुत ही सिंपल सी बातें हैं। अगर आप उनको फॉलो अप करते हो तो इस प्रश्न का उत्तर तो आप ऐसे ही दे सकते हो। नेक्स्ट एक, एक प्रश्न मिलता है जहाँ पे अल्फा बीटा गामा रेडिएशंस की प्रॉपर्टीज़ के ऊपर नोट पूछता है, give a note on properties of alpha beta gamma radiations, या किस प्रकार की रेडिएशंस होती हैं और उनकी प्रॉपर्टीज़ बताइए, ये भी पूछा जा सकता है। और साथ ही साथ sodium iodide 131, sodium iodide, iodine 131, ये आपके सिलेबस में है, इस पे भी जो है आपसे नोट जो है वो पूछा जा सकता है। इसमें भी प्रिपरेशन, इसकी प्रॉपर्टीज़, यूजेज इत्यादि के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। एक जो ये प्रश्न था मेजरमेंट, उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट, अ, मेजरिंग, अ, जो इंस्ट्रूमेंट है that is Geiger Muller counter. इस पे अलग से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, नाम से पूछा जा सकता है कि रेडियो एक्टिव मेजरमेंट करने के लिए कौन-कौन से हैं और उसमें से गीगर मुलर काउंटर को, अ, एक्सप्लेन कीजिए। तो गीगर मुलर काउंटर का फिगर बना करके उसको आप बता सकते हैं। ये एक ऐसा टॉपिक है जो मेजरमेंट है वो मेरे से अभी छूट गया है, वो मैं एक दो दिन में, आज या कल में, अ, कल परसों में तक में आपके लिए बना दूंगा और उसको भी अपलोड कर दूंगा और Playlist में उसको भी ऐड कर दूंगा, ताकि ये प्रश्न का जो आंसर आपको है वो बेहतर तरीके से वहाँ पर मिल जाए। तो ये था आज का वीडियो जहाँ पे हमने pharmaceutical inorganic chemistry BP 104T के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं जो कि पॉसिबल है, मतलब आपको अगर आप इन सभी प्रश्नों को अच्छी तरीके से तैयार कर ले तो पूछे जाने की संभावना बदल सकती है। अकाउंट की जगह नोट लिख सकता है <laughs> या फिर, अ, सीधे नाम से पूछा जा सकता है, पूछने का तरीका बदल सकता है, लेकिन इन्हीं में से आपके प्रश्न पत्र 90% बन जाएगा। अगर, अ, ये कहूँ 100% तो 100% तो कोई चीज़ नहीं हो सकती, लेकिन फिर भी 90% 95% प्रश्न आपको इन्हीं प्रश्नों से मिलेंगे। इन सभी प्रश्नों को आपको अच्छे तरीके से तैयार करना चाहिए। कैसे आप तैयार करोगे? सबसे पहले आप इन सभी प्रश्नों को पढ़ो, इसका बेहतर आंसर निकालो, चाहे मेरे चैनल के Playlist से निकाल सकते हो, किसी अच्छी किताब से जो आप पढ़ रहे हो उससे निकाल सकते हो, इंटरनेट की मदद ले सकते हो, अपने नोट्स की मदद ले सकते हो, टीचर की मदद ले सकते हो। उन प्रश्नों को कितना आएगा तो आप कितना लिखोगे, मतलब ये प्रश्न एग्जाम में आएगा तो कितना आंसर हमको करना चाहिए, उसको पढ़ो, समझो, एक बार दो बार तीन बार लिख करके देख लो। एग्जाम से पहले 2 से 3 बार इसको आप रिवीजन कर लो, आपके मार्क्स अच्छे आएंगे, ब-, बिना किसी डाउट के अच्छे आएंगे, कोई आपके मार्क्स जो है वो काट नहीं सकता है। साथ ही साथ, अ, जो इसके very short answer type questions हैं वो किस तरीके के होते हैं, किस प्रकार से उनका आंसर करते हैं, उस पर मैंने पहले वीडियो किया था, उसका लिंक मैंने जैसे पहले कहा डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, उसको आप जरूर देखिए, वो भी आपके हेल्प करेगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, अगर आपके कोई कमेंट्स हैं, आपके कोई प्रश्न है, आपके कोई सजेशंस हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मुझे उसका इंतजार रहेगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।